Hou Yuhao के मार्शल सोल के बारे में जानना है, आओ मैं बोल दूंगा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आपका फिर से स्वागत है एक Flame And Muse का ऑसम एंड इंटरेस्टिंग वीडियो में। आज हम बात करने वाला है soul land 2 के मेन प्रोटागोनिस्ट Hou Yuhao के बारे में। soul land 2 में अभी तक Hou Yuhao जिसके पास 3 मार्शल सोल है जो एपिसोड में दिखाया गया है। Soul land twin martial soul दिखाया गया था, पर soul land 2 Hou Yuhao के पास ट्रिपल मार्शल सोल है। तो Hou Yuhao का first martial soul spirit ice है, second martial soul ice jade scorpion emperor है और थर्ड मार्शल सोल Necromancer है। Hou Yuhao का first martial soul spirit ice, इससे आइस ऑफ असुरा भी कहा जाता है। और Hou Yuhao के पास शुरू में केवल एक मार्शल सोल था जो कि mutated rare spiritual type of body soul, जिसे स्पिरिट आइस भी कहा जाता है। और स्पिरिट आइस का first soul ring a million year sky dream ice silkworm होता है और सोल रिंग का कलर व्हाइट एंड गोल्डन होते हैं। फर्स्ट सोल रिंग का सोल स्पिरिट होता है जो Hou Yuhao अपने अनकॉन्शियस से बातें करते हैं। और सोल स्पिरिट का नाम होता है टियानमिंग, जिसका दो रूप होता है, एक सिल्कवर्म थोड़ा ड्रैगन टाइप एंड और एक होता है दूसरा जिस बाग टाइप दिखते हैं जो बहुत ही क्यूट होता है। और स्काई ड्रीम आइस सिल्कवर्म यानी टियानमिंग जो एक आइस बीस्ट है। और भाई सबसे इंटरेस्टिंग बात तो है टियानमिंग का लवर जो Hou Yuhao का second martial soul ice jade scorpion emperor first soul ring ice empress, जिसका ह्यूमन फॉर्म एक ब्यूटीफुल लेडी। भाई टियानमिंग तो लीजेंड है और क्या ही सोल स्पिरिट है। और स्काई ड्रीम आइस सिल्कवर्म यानी Tianming 10 balls of light या 10 लेयर में Hou Yuhao पावर के हिसाब से टियानमिंग 4 मार्शल स्किल्स को अनलॉक कर दिया है। बाकी का Hou Yuhao कल्टीवेशन के साथ ही अनलॉक कर पाएगा या अनलॉक कर लेगा। जो मार्शल सोल स्किल अनलॉक हुआ है उसका एबिलिटी चलिए जान लेते हैं। स्पिरिचुअल डिटेक्शन यानी मेंटल डिटेक्शन जो टाइम को स्लो कर देता है एनिमी के सारा डिटेल एनवायरनमेंट, साथ ही muscle movements, motion vectors, spirit power and distance तो ऑब्जेक्ट्स और 30 मीटर्स इन डायमीटर के अंदर सारी चीज़ों को स्लो करते हैं, जिससे बैटल में काफ़ी उनका एडवांटेज होता है। दूसरे पे बात करें तो स्पिरिचुअल शेयरिंग यानी मेंटल डिस्ट्रीब्यूशन, वो यह अपने थॉट्स दूसरों के साथ शेयर कर सकते हैं। आमतौर पर वो इसे स्पिरिचुअल डिटेक्शन के साथ जोड़ता है। और तीसरे नंबर के बात करें तो स्पिरिचुअल शॉक यानी सोल असल्ट। स्पिरिचुअल शॉक एक अटैक है जिससे ओपोनेंट्स के सोल स्किल को थोड़ा टाइम के लिए ब्लॉक कर दिया जाता है। ये एक दो धारी तलवार है, ये Hou Yuhao पर भी पलटवार कर सकता है यदि उसके ओपोनेंट के स्पिरिचुअल पावर Hou Yuhao से स्ट्रांग होता है तो Hou Yuhao को ये शॉक लग सकता है। तो स्पिरिचुअल इंटरफेरेंस की बात करें यानी मेंटल डिस्टर्बेंस, ओपोनेंट्स का मेंटल स्टेट और सेंस को डिसरप्ट करते हैं। हालांकि ये स्पेशली इफेक्टिव नहीं करते हैं, लेकिन इसके कारण होने वाला हल्का सा चक्कर से बैटल का सिचुएशन पलट सकते हैं। तो दोस्तों स्पिरिट आइस मार्शल सोल का बाकी रिंग के बारे में हम फ्यूचर में और किसी वीडियो पर बातें करेंगे। दोस्तों अभी बात करा जाए Hou Yuhao का second martial soul ice jade emperor.
स्कॉर्पियन के बारे में, जो कि वो एक्सट्रीम नॉर्थ पे ट्रैवल करके उसे हासिल किया, जो हमने एपिसोड में डिस्कस किया, आप चाहे तो उसे देख सकते हो। जो बहुत ही स्ट्रॉन्गेस्ट टाइप आइस होता है, जो कि सब कुछ फ्रीज कर सकता है, यानी सोल पावर को भी। इससे आप अंदाज़ा लगा ही सकते हो। आइस एम्परर की ह्यूमन फॉर्म भी है जो बहुत ही ब्यूटीफुल है। Ice jet emperor scorpion second soul ring जो कि चार लाख ईयर्स का होता है और इसका कलर रेड है। एंड वो यह उसका second martial soul first soul ring ice emperor होता है और इसका एबिलिटी ये है आइस एम्परर पिंचर। ये एक प्योर स्ट्रेंथ एबिलिटी है। ये Hou Yuhao के हाथ और फोर आर्म्स को ice jet emperor scorpion pincer में बदल देता है, जिससे Hou Yuhao का स्ट्रेंथ और इंक्रीज होता है। आइस एम्प्रेस आर्मर ये पूरे तरह से डिफेंसिव एबिलिटी है। इससे Hou Yuhao का पूरे बॉडी को आइस क्रिस्टल ढक देता है। एंड Hou Yuhao का third martial soul one and only soul ring necromancer है। इसका colour dark grey and gold है। And necromancer mysterious martial soul है। इसका ability necromancer silent heart, deep web, death web, spectral gate, demiplane key, curse of blood, corrosive light, fire of spiritual control, time reversal. यार ये बहुत ही खतरनाक यानी आला वाला सोल रिंग है जो कि इस प्लानट का ही नहीं है, तो आप समझ सकते हो। और आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर से बताना। बाय।